Aloevera तो आपने अपने बालों में और अपने फेस पे कई बार लगाया होगा, लेकिन आज मैंने जो तरीका आपको बताया है Aloevera जेल लगाने का, उसको अगर आप लगाते हैं तो आपको 100% hair fall में कमी देखने को मिलेगी। ऑलमोस्ट आपका hair fall ख़त्म हो जाएगा। इसके अलावा आपके बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है, बाल बहुत छोटे हैं, लंबाई उनकी नहीं बढ़ती है, तो इस तरह से Aloevera जेल अगर आप लगाएंगे तो आपको इससे फ़ायदा मिलेगा ही। ये इतना ज़्यादा इफेक्टिव है, इतना ज़्यादा बेनिफिशियल है हमारे बालों के लिए कि ये हमारे बालों की ग्रोथ को तेज़ कर देता है और टूटना झड़ने से रोकता है और बालों को नेचुरल तरीके से silky, shiny और सॉफ्ट बनाता है। नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से welcome है pink she पर। तो आइए देख लेते हैं कि हम इस रेमेडी को कैसे बना के तैयार करेंगे। तो इसको बनाने के लिए जैसा कि आपको पता है कि हमको सबसे पहले जो मेन इंग्रेडिएंट हमारा होगा वो है Aloevera. मैं यहाँ पे तो फ्रेश Aloevera जेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप भी फ्रेश Aloevera जेल ही लीजिए क्योंकि मार्केट वाला Aloevera जेल बहुत ज़्यादा लगने वाला है। अगर आप वो ले सकते हैं तो वो ले लीजिए। तो मैं यहाँ पे एक बड़ी लीफ का इस्तेमाल करूँगी। हमें इसमें लगभग एक कटोरी पूरा भर के Aloevera जेल मिल जाएगा। जब हम फ्रेश Aloevera लीफ को कट करते हैं तो उसके अंदर येलो कलर का इस तरह का जेल निकलता है, इसको आप काट के अलग निकाल दीजिए। अब हम इस Aloevera लीफ को दो पार्ट में कट कर लेंगे और किसी स्पून की मदद से इसका सारा का सारा जेल निकाल लेंगे। वैसे अगर आपको Aloevera जेल निकालने में काफ़ी ज़्यादा झंझट लगता है, पहले उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में निकालो, उसके बाद में उसको मिक्सर में डाल के ब्लेंड करो, तो इससे अच्छा आप एक कंघा ले लीजिए, कोई साफ कंघा इस जेल के ऊपर आप रब करिए तो बहुत ही आसानी से सारा का सारा जेल निकल आता है और इसको आपको ब्लेंड भी नहीं करना पड़ता है और आप इसको डायरेक्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने इस तरह से जेल को छोटे-छोटे से पीसेस में निकाल लिया है। अब मैं इसको ब्लेंड करने जा रही हूँ। मैं इसको ब्लेंड करूँगी एक जार में डाल के, इसको 8 से 10 सेकंड के लिए हम मिक्सर में चला लेंगे। तो इस तरह से मैंने जेल को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और ये इस तरह की लिक्विड कंसिस्टेंसी में आ गया। अब हम इस जेल के अंदर कुछ चीज़ों को ऐड करेंगे जिससे कि ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। तो सबसे पहली चीज़ जो हम इसके अंदर ऐड करेंगे वो है शिकाकाई पाउडर। शिकाकाई पाउडर हमारे बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये हमारे बालों की ग्रोथ को तेज़ करने के साथ साथ बालों का टूटना झड़ना भी कम कर देता है। मेरा खुद का एक्सपीरियंस है कि शिकाकाई का पाउडर इस्तेमाल करने से बालों का टूटना झड़ना कम होता है और बालों की ग्रोथ भी तेज़ हो जाती है। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक चम्मच पूरा भर के शिकाकाई पाउडर। इसके बाद में जो हम अगली चीज़ इसके अंदर ऐड करेंगे वो है आंवला पाउडर, यानी कि गूसबेरी पाउडर। आंवला पाउडर और शिकाकाई पाउडर, ये दोनों पाउडर का जो कॉम्बिनेशन है वो हमारे बालों के लिए अमृत की तरह काम करता है। तो मैं यहाँ पे आंवला पाउडर भी ले रही हूँ एक चम्मच, बराबर बराबर दोनों पाउडर हमको लेने होंगे। इसके बाद में हम इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मेरी कटोरी छोटी थी इसलिए मैं इसको अच्छे से मिक्स नहीं कर पा रही थी, तो मैंने इसको 8 से 10 सेकंड के लिए मिक्सर में चला लिया। इसकी वजह से ये सभी चीज़ें बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गई।
इसके बाद में हमें इसके अंदर कुछ और चीज़ों को भी ऐड करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हमको चाहिए होगा ऑयल। मैं यहाँ पे ले रही हूँ कोकोनट ऑयल। आप चाहें तो कैस्टर ऑयल ले सकते हैं। कैस्टर ऑयल हमारे बालों के लिए और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर कैस्टर ऑयल आपके पास नहीं है तो आप कोकोनट ऑयल ले सकते हैं इसकी जगह। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया है कोकोनट ऑयल, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद में जो हम अगली चीज़ इसके अंदर ऐड करेंगे वो है विटामिन ई के कैप्सूल। मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ दो विटामिन ई के कैप्सूल। अगर आपके पास में विटामिन ई के कैप्सूल नहीं हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अगर हो तो आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करें, ये भी हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इसके बाद में जो अगली चीज़ हम लास्ट में लेने वाले हैं वो है हनी, यानी कि शहद। हनी मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ एक चम्मच। और फिर इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमारे बालों के लिए एक पावर पैक बनके तैयार हो चुका है। इसको आपको कब लगाना है वो जान लेते हैं। अपने बालों को धुलने से एक घंटे पहले इसको अप्लाई कर लीजिए अपने बालों में। काफ़ी अच्छे से पूरी लेंथ पे भी अप्लाई करिए और बालों की जड़ों में भी लगाइए। अगर आपके बाल बड़े हैं, आप अपने बालों की लंबाई के हिसाब से Aloevera जेल को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद में इसे एक घंटे के लिए छोड़ दीजिए और अपने बालों को फिर शैम्पू से धो लीजिए। इसके पहले ही इस्तेमाल से आपको अपने बालों में फ़र्क दिखाई देगा। आपको जो hair fall हो रहा था उसमें आपको तुरंत कमी दिखाई देगी। इसके अलावा आपके बाल इंस्टेंट silky और shiny भी बनेंगे। तो आप इस पैक को अपने बालों में इस्तेमाल करिए और अपने बालों को लंबा घना बनाइए। उम्मीद करती हूँ कि आज का video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। video पसंद आए हो तो video को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना और pink she channel को सब्सक्राइब ज़रूर करना।